भारते सम्विधान के मुख्य शिल्पी टॉक्टर भीमराव अंबेटकर के 125 जयनती वर्ष के अफसर पर कॉंड्रिस द्वारा आयजित समारों के राश्ट्रिय उद्घाटन में शामिल होने के लिए कॉंड्रिस उपाध्यक्ष राहुल गांधी मंगलवार को एक दिन की यात्रा पर अंबेटकर के जन्म स्थली महु पहुँचे यहां उन्होंने बाबा साहिब के भव्यस मारक पर माल्यारपन किया सभा स्थल पर राहुल गांधी करीब धाई खंटे देरी से पहुँचे फिर यहां ज्यादा कुछ नहीं बोले बलकि पूरे समय उन्होंने बाबा साहिब अंबेटकर की ही चर्चा की भाचन के दौरान उन्होंने भाजपा पर निशाना भी सा था सभा स्थल पर उन्होंने कहा की पुराने जातेवार की दिवार पर एक जबर्दस्थ छोट मारे शिक्षित पनो संघर्ष करो संघठित रहो का उनका संदेश आज भी जोरो से गुंचता है बाबस साब के योगदान को देश और जाती की सिमाव में नहीं बांदा जा सकता सबिदान के लागू हुए 65 साल होगा है लेकिन जाती बाद आज भी हमारी राजनेती हमारे स्कूलों और हमारे दिमाग में बसाएं जाती आपको शायद राजनेती में आगे बढ़ने देएं लेकिन नौतरी पाने से रोक सकती है इस देश में आज आपको कोर्ट में नया पाने से शायद ना रोका जाती है लेकिन स्कूलों में अच्छी शिक्षा पाने से रोक सकती है सच्चा यह है कि आज भी भारत में हमारे देश में जाती बाद से कोई नहीं बच सकता हमें जाती बाद को जड़ से उतार कर खार कर ठेकना है अगर जाती बाद का मतलब किसी को अधिकार देना और किसी को अधिकार से दूर रखना है तो हमारी लडाई सब को अधिकार देने के लडाई है आपकी लडाई सब को अधिकार देने के लडाई है कॉंग्रेस सरकार में लेंगरी डिस्टिबूशन किसके साथ खड़ी रहेगी जहां कहीं भी अधियाय होगा चाहे वो दलित आधिवासी महिला या किसी भी धर्ब के लोगों के साथ हो कॉंग्रेस पार्टी आपको वहां खड़ी दिखाई देगी सभी वर्बों के लड़के और लर्टियों को सरकारी ही नहीं private नौप्री में बिशाहिए सभी धर्ब वर्बों के लोगों को इंटेप्रणर बनना चाहिए बड़ी-बड़ी कम्पनियों में CEO बनना चाहिए और बड़े सरकारी बदों पे काम करने का गौका मिलना चाहिए इस पर कोई दो राएं नहीं हो सकती जादिमान एक सचाई है और इसको हणाने के लिए बाबा साथ के उस महान मिशन को पूरा करना हम सब के जिम्मेदाने यह एक पुश्किल काम असान काम नहीं है हमें यह नहीं सोचना चाहिए कि भारत को अब उन विचारदाराओं से कोई ख़त्रा नहीं है जो एक इनसान को दूसरे इनसान से नीचा मन दे जब एक महिला बिना डर्ग के बस में सब़तर पाएगा तब एक जीत हमें मिलेगी जब आप आए युगा एंटर्परिनर या फिर अलिगार का एक कॉलेज स्ट्उडन सब को इस एकोनोमी में शामिल होने और आपे बढ़ने का मौका मिलेगा तो दूसरी जीत हासिल हो हरे जीत से आस्ते आस्ते ये दिवारें तूटे लिए लेकिन मैं यहाँ याद बिलाने चाहता हूँ कि बावा साथ के सपने को मिशन को पूरा करना मिशन को पूरे करने की जिमेदारी मेरी कॉंग्रेस पार्टी आपकी और देश पे हरे एक नागरिक्की है सब को आगे बढ़कर जातिवाद को हराने के लिए अपनी जिमेदारी पूरी करनी होगी मैं आज मैं आज मैं आज सब युवाव से मैं आज सब युवाव से एक अपील करना चाहता हूँ कि जातिवाद के खिलाब अब वो चुप ना रहे ताकि धीरे धीरे वो दिवारे तूप जाए जो हमको बाबा साब अम्बेट करके सबने से दूर लगती जे भील जे भील कर दो कर दो